इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे मुंबई से दिल्ली और लुधियाना से बिहार तक स्पेशल डेडिकेटेड रेलवे लाइन के बारे में। इस प्रोजेक्ट के बारे में पूरी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह स्पेशल वीडियो अपडेट। भारतीय रेलवे बीते कुछ सालों के दौरान पूरी तरह कायाकल्प करने को तैयार है और ऐसे में एक तरफ जहां वंदे भारत जैसी प्रीमियम ट्रेन और सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलाकर पैसेंजरों को लग्जरी सुविधाओं का आनंद दे रही है, उसी और दूसरे तरफ डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के जरिए रेलवे से सामान की ढुलाई को आसान बनाने के लिए मुंबई से दिल्ली और लुधियाना से बिहार तक स्पेशल रेलवे लाइन बिछाई जाएगी। ऐसे में रेलवे का दावा है कि डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के तैयार होने से माल की ढुलाई आसान हो जाएगी। अभी देश में ज़्यादातर सामान की ढुलाई सड़क मार्ग से होती है, क्योंकि मालगाड़ियों के जरिए सामान ढुलाई में समय भी ज़्यादा लगता है और खर्च भी अधिक आता है। ऐसे में भारतीय रेलवे ने 14 दिसंबर यानी कि गुरुवार को ही ट्वीट कर बताया कि ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर पर 1338 किलोमीटर हिस्से का निर्माण पूरा हो चुका है। लुधियाना से सोननगर बिहार तक के हिस्से पर निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। ईडीएफसी के तहत 1840 किलोमीटर ट्रैक बिछाना है, जिसमें कि यह पूरा कॉरिडोर ब्रॉड गेज पर बनाया जाएगा। यह कॉरिडोर लुधियाना से शुरू होकर पश्चिम बंगाल के पास दानकुनी में खत्म होगा। यह यूपी के मेरठ और खुर्जा जैसे बड़े और औद्योगिक रूप से समृद्ध जिलों को भी कनेक्ट करेगा। गौरतलब है कि इस कॉरिडोर का सबसे ज़्यादा 1075 किलोमीटर का हिस्सा यूपी से होकर गुजरेगा। ऐसे में बताया जाता है कि डब्ल्यूडीएफसी का निर्माण भी 80 परसेंट से ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है और इस कॉरिडोर को जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट से लेकर दादरी दिल्ली तक करीब 1506 किलोमीटर तक बनाया जाएगा, जिसमें कि 1180 किलोमीटर का हिस्सा पूरा हो चुका है। इसका सबसे बड़ा हिस्सा राजस्थान और गुजरात से होकर गुजरेगा, जो कि एक बड़ी अपडेट है, जिसे आने वाले समय में गति शक्ति कार्गो टर्मिनल्स का भी विकास किया जाएगा और कम समय में माल ढुलाई का भी सुविधा पैसेंजरों को मिलेगा, जिससे गुड्स ट्रेन को डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर के जरिए गुजारा जाएगा। ऐसे में पैसेंजरों के लिए चलने वाली पैसेंजर ट्रेनों को लेट होने से भी निजात मिलेगा। आने वाले अन्य ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।